Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ सिर्फ पाँच मिनट में बहुत ही टेस्टी मुरमुरे की नमकीन। तो सबसे पहले कढ़ाई में हमें डालना है चार चम्मच ऑयल। फिर इसमें ऐड कर देना है कड़ी पत्ता। मैंने यहाँ पे सात आठ कड़ी पत्ता लिया है। अब इसको ना भून लेना है। गाइस, किसी भी नमकीन में ना कड़ी पत्ता अगर आप डालते हो तो उसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो बस इसको हल्का हल्का सा भून लेना है। फिर भूनने के बाद हमें इसमें ऐड कर देना है हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। हम तेल में इसलिए ऐड करेंगे ताकि हल्दी पाउडर अच्छे से पक जाए। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देना है। तो मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून नमक लिया है। इसके बाद गाइस हमें इसमें ऐड कर देना है murmura. आपको जितनी नमकीन मुरमुरे की बनानी हो आप यहाँ पे उतना murmura ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ना दो बड़ी कटोरी से दो कटोरी लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देना है जिससे कि हल्दी और नमक जिसमें मैंने डाला है ना अच्छे से मिक्स हो जाए। और गाइस ये नमकीन को आप ना स्टोर करके रख सकते हो महीनों तक, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बस ये देखिए अच्छे से हल्दी और नमक मिक्स हो चुका है। अब हमें इसमें ऐड कर देना है एक कटोरी मैंने यहाँ पे ना भुनी हुई मूँगफली ली है। मैंने मूंगफली को ना अच्छे से भून लिया है। फिर हमें इसमें ऐड कर देना है भुना हुआ चना। और ये चने का टेस्ट तो मुरमुरे की नमकीन में बहुत ही अच्छा आता है। अब जो मोटे वाले यहाँ पे बेसन के सेव होते हैं ना, हमें इसे ऐड कर देना है। तो बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप कोई भी नमकीन इसमें ऐड कर सकते हो जो आपको पसंद हो। तो बस मिक्स करने के बाद टेस्टी मुरमुरे की नमकीन हमारी रेडी हो जाएगी। तो गाइस देखा आपने, सिर्फ पाँच मिनट में बहुत ही टेस्टी नमकीन रेडी हो चुकी है। तो गाइस देखा आपने मुरमुरे की टेस्टी नमकीन बनाना कितना आसान है। तो आप भी ये टेस्टी मुरमुरे की नमकीन बनाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.